ये वाली वीडियो भाई इंस्टाग्राम पे बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है और साउंड आप कोई भी यूज कर सकते हो। इस वीडियो को ना फुल एचडी में प्ले करके और अपने मोबाइल को रोटेट करके भाई पूरा वीडियो देखना, आप आसानी से इस वीडियो को बना लोगे। तो ये फ्लैग वाली वीडियो इंस्टाग्राम पे भाई बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है और आप कैसे अपने नाम की मतलब वीडियो बना सकते हो आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो को सब भाई से पहले ही बता दूँ भाई, इस वीडियो को पूरा देखना तभी आपकी समझ में आएगा और इससे आसान तरीका आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा। और जो आपकी वीडियो बनेगी बिल्कुल भाई फुल एचडी में आपकी वीडियो मतलब बाहर निकल के आएगी और उसको आप इंस्टाग्राम पे अपलोड कर देना। सॉन्ग आप कोई भी यूज़ कर सकते हो भाई जो आपको अच्छा लगता है। इंस्टाग्राम पे बहुत सारे सॉन्ग जो ट्रेंड कर रहे हैं, जो सॉन्ग आपको अच्छा लगता है आप वो अपलोड कर देना। अब वीडियो बनानी कैसे है, बहुत ही आसान तरीका है, इतना आसान तरीका नहीं आपको किसी ने बताया होगा। यूट्यूब पे सब बता रहे हैं कि गूगल गूगल पे एक साइट है फ्लैग वे के नाम से, उस पर जाके आपको बस अपना नाम का फ़ोटो सेलेक्ट करना और वीडियो बन जाएगी। भाई जब आप वहाँ से अपनी वीडियो को स्क्रीन रिकॉर्ड करते हो तो आपकी वीडियो बिल्कुल ब्लर हो जाती है। तो मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूँ, बस पूरा वीडियो ध्यान से देखना। वीडियो बनाने के लिए आपको कुछ ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, बहुत ही कम एम बी के है वैसे तो, आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएंगे। प्ले स्टोर पे जाना है और आपको सर्च करना है यहाँ पर पिक्सार्ट, ये रहा पहला ऐप हो गया हमारा ये, जिससे हमें अपने नाम का फ़ोटो बनाना है, पिक्सार्ट। आप भाई फ़ोटो लैब से किसी भी ऐप से बना सकते हो, जिनको फ़ोटो लैब का पता है उससे बना लेना, वरना पिक्सार्ट ऐप को डाउनलोड कर लेना। और एक ऐप हो रहा है जिसका नाम है भाई, यहाँ पर आप देख सकते हो थ्री डी, जो मैं लिखूँगा वही आपको लिखना है, थ्री डी फ्लैग मेकर। अपने आप ही आपके फ्लैग में आपका फ़ोटो ऐड हो जाएगा। Three D flag maker play store पे सर्च करना तो सबसे ऊपर ये वाला ऐप आएगा। ये मुझे डाउनलोड कर रखा है, दोनों ऐप ये रहे। ये थ्री डी वाला, इसका आइकन बदल जाता है जब आप डाउनलोड करते हो, और ये पिक्सार्ट है। अब सबसे पहले हमें जाना होगा पिक्सार्ट में। पिक्सार्ट में इसलिए जाना है क्योंकि हमने अपने नाम का फ़ोटो बनाना है। तो पिक्सार्ट में जाएंगे। पिक्सार्ट ऐप में जाने के बाद आपको भाई प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और एडिट ए फ़ोटो पे। और पहले ही बता दो वीडियो को भाई फुल एचडी में प्ले कर लेना, आपको अच्छी क्वालिटी में दिखेगा। ऊपर लिखा है बैकग्राउंड, बैकग्राउंड पे क्लिक करके आपको यहाँ पर ढेर सारे बैकग्राउंड मिल जाते हैं। आप मतलब कैसे कलर का फ्लैग बनाना चाहते हो, तो मैं रेड कलर का बनाना चाहता हूँ भाई, वाइट में इस पर लिखूँगा, तो आप भी रेड कर सकते हो या फिर वाइट कर सकते हो, आपकी मर्जी है। तो चलो मैं वाइट ही कर लेता हूँ। तो मुझे वाइट कर लिया है। अब जो इस फ़ोटो का फ्रेम है ना, तो भाई मतलब जैसा फ्रेम होगा ऐसा ही आपका झंडा का साइज़ बनेगा। तो इसका फ्रेम का साइज़ सेट करना होगा। नीचे टूल्स है और भाई क्रॉप के ऑप्शन पे, और ये सोलह पॉइंट नाइन वाला ये वाला आपको सेलेक्ट कर लेना है और राइट वाले चिन्ह पे क्लिक कर देना, तो आपका फ़ोटो का साइज़ कुछ ऐसा हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, टेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है। अब कोई भी नाम लिख दो, जैसे कि मैं यहाँ पर क्या लिखूँ भाई आपको बताने के लिए, तो यहाँ पर मैं शिवम लिख देता हूँ।
शिवम, और ऊपर राइट वाले चिन्ह पे क्लिक करना। अभी इसका कलर ब्लैक है, अब कलर पे क्लिक करके इसका कलर रेड सेलेक्ट कर लेना, बाकी आपकी मर्जी है। और यहाँ पर फ़ॉन्ट भी आपको मिल जाती है, जो पहले वाली फ़ॉन्ट है वही अच्छी है, यहीं रखना। और फिर भाई यहाँ टेक्स्ट पे क्लिक करना है फिर से, और अब की बार हिंदी में अपना कीबोर्ड कर लेना। और यहाँ पर लिख देना नाम ही काफ़ी है, नाम ही काफ़ी है। ये आपकी मर्जी है, नाम ही काफ़ी, आप लिखो या ना लिखो, इसको भाई नहीं लिखो तो भी चलेगा, तो ये लिख देना। और इसका कलर ब्लैक ही सिलेक्ट रखना और इसका फ़ॉन्ट चेंज कर देना। तो आपका जो मतलब फ़ॉन्ट चेंज करोगे ना तो आपका अक्सर वो थोड़ा बड़ा सा हो जाएगा कुछ ऐसे। और फिर यहाँ पर एक स्टिकर का भी ऑप्शन मिलता है, इस स्टिकर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको सर्च करना है किंग। एक ताज आएगा, वो आपको अपने नाम के ऊपर रखना है। तो बहुत सारे ताज आ चुके हैं, मैं ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसको हम अपने नाम के ऊपर रख देंगे अपने हिसाब से, आप देख सकते हो कुछ ऐसे। तो हमारा फ्लैग तैयार हो चुकी है, इसको करेंगे डाउनलोड, ऊपर क्लिक करेंगे तो ये फ़ोटो हमारा गैलरी में आ चुका है। अब फ़ोटो गैलरी में आ चुका है तो बैक आएंगे भाई, सब कुछ बैक कर देंगे। फिर से आपको पिक्सार्ट में आने के बाद ना आपको बैकग्राउंड में ही जाना है और एक भाई ग्रीन सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पर ग्रीन, और ग्रीन सेलेक्ट करने के बाद इसको भी डाउनलोड कर लेना। बस ये काम आपको पिक्सार्ट में करना है, पिक्सार्ट की ज़रूरत नहीं। अब आपको जाना है three D flag maker app के अंदर, इस पर। तो इस ऐप के अंदर मैं आ चुका हूँ। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले ऊपर देखना बिल्कुल ध्यान से, मेन वाले में, मेन वाले पे क्लिक रहने देना है और ओपन लिखा है, ओपन वाले पे क्लिक करना। ओपन वाले पे क्लिक करोगे तो आपका फ़ोटो आपको देख लेना है, गैलरी ओपन हो चुकी है आपकी, जो आपके नाम का फ़ोटो है वो सिलेक्ट करना। तो आप देख सकते हो आपका नाम लिख चुका है झंडे पर। अब हमें यहाँ पे मेन के नीचे लिखा है कैमरा, कैमरे पे क्लिक करना और यहाँ पर लिखा है प्रीसेट वन और टू। आपको जो ऊपर लाइन है भाई उन्हें बिल्कुल भी छेड़ना नहीं, बस प्रीसेट वन लिखा है उस पर क्लिक कर देना। अब इस पर क्लिक कर दिया है, अब लिखा है बैकग्राउंड कैमरे के नीचे, बैकग्राउंड पे क्लिक करना है। वैसे तो आपको स्काई यहाँ पर मिल जाती है, लेकिन इन्हें मत सेलेक्ट करना। ऊपर स्काई पिक्चर लिखा है, पिक्चर, पिक्चर वाले पे क्लिक करके ओपन लिखा है, ओपन पे सिलेक्ट करना। जो ग्रीन बैकग्राउंड आपने वहाँ से पिक्सार्ट से डाउनलोड किया था, मतलब सेव किया था, वो सिलेक्ट करना। तो आपके झंडे के पीछे ना कुछ ऐसा हरा पर्दा आ जाएगा। अब आपको करना क्या है, ऊपर मेन लिखा है, मेन, मेन पे क्लिक करना और मेन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा है फ्लैग पोल, इसको हटा देना है। और ये आपका झंडे को मतलब भाई आप देख सकते हो इस तरह तेज़ी से लहरा लहरा रहा है। और ये मतलब इसको अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हो भाई, ठीक है। तो इतना ही कर देना जितना मुझे करी, अगर आप नहीं करोगे तो भी चलेगा। अब आपको काम क्या करना है, अब ऊपर लिखा है कैप्चर रिकॉर्ड फ्लैग ओपन, अब रिकॉर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना और यहाँ पर बारह सेकंड का कम से कम वेट करना, क्योंकि बारह सेकंड की हमें वीडियो बनानी है। तो छः सेकंड की वीडियो हो चुकी है।
आपको बनानी है बारह सेकंड तक। तो बारह सेकंड की वीडियो हो चुकी है, स्टॉप कर देंगे। अब एक ऐड चलेगा और ये ऐड तीन सेकंड का ही है और जो आपकी वीडियो है वो गैलरी में सेव हो जाएगी। अब ऐड को कट कर देंगे और बैक आ जाएंगे। अब मैं आपको दिखा देता हूँ गैलरी में। तो अपनी गैलरी में चले जाता हूँ आपको दिखाने के लिए, ताकि आपको पता लग जाए कि भाई क्या क्या हुआ है। तो गैलरी में आ चुका हूँ और यहाँ पर एल्बम में ये हमें बारह से तेरह सेकंड की जो वीडियो बनाई थी ग्रीन स्क्रीन की वो है, और ये आपके नाम का फ़ोटो है। अभी इनकी हमें ज़रूरत भी नहीं है नाम के फ़ोटो की, क्योंकि हमें जो ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो है इसकी ज़रूरत है बस। अब आपको किसी भी एडिटिंग ऐप के अंदर जाना है, जैसे कि वी एन हो गया, ये रहा वी एन। वी एन सबके फ़ोन में होगा, अगर नहीं है तो प्ले स्टोर पे मिल जाता है, या कोई भी इनशॉट कोई भी एडिटिंग का ऐप हो, किसी भी ऐप में आप आ सकते हो। तो वी एन में आ जाता हूँ मैं, अगर नहीं आपके पास है तो वही प्ले स्टोर पे मिल जाता है, ये भी फ्री है, इसको डाउनलोड कर लेना। और प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना और न्यू प्रोजेक्ट पे यहाँ से, तो न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना और फ़ोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। अब देखो, अब आपको डिस्क्रिप्शन में ना ये वाला फ़ोटो मिलेगा जो मुझे सेलेक्ट किया है, ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, इसको डाउनलोड कर लेना। और डाउनलोड करने के बाद जैसे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ ऐसे ही सेलेक्ट करना। इसमें भाई बैकग्राउंड और एक पोल गड़ी हुई है, बस आपको झंडा ऐड करना है। तो झंडा ऐड करने के लिए सबसे पहले भाई इसका साइज़ बढ़ाना होगा ऐसे, ठीक है। तो मेरा बाईस तेईस सेकंड का मुझे वैसे ही कर लिया है। और इसके लास्ट में एक ब्लैक बैकग्राउंड भी आ, आता है, उसको डिलीट कर देना अगर आए तो। अब शुरू में आना है, यहाँ पर लिखा है टैप टू ऐड स्टिकर, इस पर क्लिक करना और वीडियो और फोटो पे, और जो ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो आपके मोबाइल में आपके नाम का झंडा वाली वा वो सिलेक्ट करना जो आपने वहाँ से रिकॉर्ड की थी। तो इसको बड़ा करना वैसे ही, और नीचे ऑप्शन मिलता है आपको क्रोमा का। ये क्रोमा का ऑप्शन तभी मिलेगा जब आपका वीडियो पे क्लिक होगा, तब क्रोमा का ऑप्शन आएगा। इसको ग्रीन पर्दे पे रखना और जो ऊपर वाला इन यो लिखा है जो भी, इसको भाई फुल कर देना और राइट वाले चिन्ह पे क्लिक कर देना। अब अपनी उंगली से उठाना, इसको ऐसे मिला देना। अगर आप पे नहीं मिलता तो यहाँ पर पोजीशन का ऑप्शन है, जैसे कि थोड़ी बहुत कमी हो जाती है, ये रहा। तो इससे आप थोड़ा बहुत आप देख सकते हो, इधर अपने हिसाब से आप ऐड कर सकते हो। तो मेरा ऐड हो चुका है बिल्कुल सही तरह, और मैं आपको जितनी आपकी वीडियो है ऊपर आप देख सकते हो, तो इतनी वीडियो है जहाँ तक भी आप रखना चाहते हो। तो मैं यहाँ पर बारह तेरह सेकंड तक ही रखना चाहता हूँ, उतना नीचे तक, नीचे वाला जो फ़ोटो है उसको कट करके डिलीट कर देंगे। लास्ट में कोई ब्लैक बैकग्राउंड आता है तो भाई इसको डिलीट कर देना। तो वीडियो हमारी तैयार है। झंडे का साइज आप बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा सकते हो कुछ ऐसे करके, ठीक है, आप देख सकते हो।
तो मैं झंडे का साइज़ भाई उतना ही रखूँगा क्योंकि उतना ही ठीक था। और पोजीशन पे क्लिक करके इसको अच्छी तरह से फिट कर लेना, बस इस बात का ध्यान रखना। तो अब मैं एक बार इसको यहाँ से फुल फ्रेम करके आपको दिखा देता हूँ। बिल्कुल फोर के क्वालिटी में आपकी वीडियो बन चुकी है, आप देख सकते हो। और साउंड आप इंस्टाग्राम से जो भी ट्रेंड में हो वो यूज करना, ठीक है। तो अब बाहर निकालने के लिए ऊपर क्लिक करेंगे और एक्सपोर्ट पे, और भाई जो ये बैकग्राउंड वाला फ़ोटो मुझे सेलेक्ट किया था इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सब भाई का वीडियो अच्छी लगी होगी, लाइक और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना।